अनुश्का शर्मा को मिला लीगल नोटिस अनुश्का शर्मा के प्रोडक्शन हाउस के अंडर बनी सीरीज पाताल लोग को व्यूर्स से काफी अच्छा रेस्पॉंस मिला है लेकिन सीरीज के आउट होने के कुछ दिन बाद लॉयर्स के एक मेंबर विरेंच री गुरंग ने अनुश्का शर्मा को कास्ट बेस लर यूज करने के लिए लीगल नोटिस भेजा है COVID-19 क्राइसिस के बीच लॉयर्स गिल्ड को फ्री एडवाईस देने के लिए बनाया गया है एक वेब पोर्टल से बात करते हुए गुरंग ने बताया कि सीडिस के सेकेंड एपिसोड में एक इंटेरोगेशन के दौरान एक लेडी पूलिस इंस्पेक्टर एक नेपाली के लिए जाती सूचक शब यानी कास्टियस लर यूज करती है गुरंग का कहना है आगे के जो वर्ट्स है वो अनेकसेपटेबल है और उन्होंने एक लीकल नोटिस अनुषका शर्मा को भेज दिया है क्योंकि वो शोगे प्रोड्यूसर्स में से एक हैं Lawyers अनुषके शर्मा के response का वेट कर रहे हैं और अगर अनुषका response नहीं करती तो वो ये matter digital platform Amazon Prime Videos के पास या दूसरे producers के पास ले जाएंगे Reports की माने तो इस castiest slur के against गोरखा community ने एक strong stand लिया है और series से इस word को edit करके drop करने या फिर mute और subtitles में से blur करने और एक conditional apology disclaimer की demand की है An online petition was initiated by the गोरखा community and was addressed to the Union Information and Broadcasting Ministry, the Minister Prakash Javadkar, Amazon Prime Video and series producer Anushka Sharma